Hello friends, biharirecipe.com में आपका स्वागत है। मैं सीमा तिवारी आज आप लोगों को चने दाल की पूरी बनाने की विधि बताऊंगी। तो देखिए, सबसे पहले हमने चना लिया है, इसे हमें कुकर में उबालना है। तो हम इस कटोरी से एक कटोरी चना दाल लिए हैं और एक कटोरी ही हम पानी रख लेंगे बराबर बराबर मात्रा में, क्योंकि केवल हमें हल्का सा उबालना है कि गल जाए, नहीं तो अगर ज़्यादा पानी डालिएगा तो वो ज़्यादा गल जाएगा। इसी कटोरी से हम एक कटोरी पानी ले लेंगे और पानी डाल करके हम प्रेशर कुकर को बंद कर देंगे और धीमी आंच पे इसे हमें एक सीटी लाना है कि हमारा जो है अच्छे से उबल जाए, ज़्यादा नहीं, नहीं तो ये गीला हो जाएगा। अब आप इसको उबाल लीजिए। तो उबलने के बाद देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसको हमारा जो है चना दाल अच्छे से उबल गया है। इस तरह से दाल जो है मिक्स हो जाना चाहिए बिल्कुल। ये देखिए दाल मिक्स हो रहा है अच्छे से। तो हमें इसी तरह से दाल को एक सीटी लगा के उबाल लेना है। और अब हमें किन किन मसालों की ज़रूरत पड़ेगी तो हम देख लेते हैं। पहले हम सबसे पहले लेंगे यहाँ नमक स्वाद अनुसार, एक छोटी चम्मच गरम मसाला, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, जीरा एक छोटी चम्मच, 8 से 10 कली लहसुन और हरा धनिया, 2-4 मिर्च तीखा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखिएगा। तो सबसे पहले हम इन सभी मसालों को एक मिक्सी में बारीक पीस लेंगे। सभी मसालों को, आधा मसाला तो पिसा हुआ है, जो भी अदरक लहसुन और धनिया पत्ता, हरी मिर्च, ये सब सारी चीज़ें जो हैं इसको हम इसमें डाल लेंगे। और जो नमक है उसको हम दाल में मिला लेंगे, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखिएगा। और हम इन मसालों को मिक्सी में बारीक पीस लेंगे। तो देखिए हमने जो है बारीक मसाला पीस लिया है। अब हम जो हमने चना दाल उबाला है इसमें नमक भी ऐड कर दिया है, इसी में मसाला डाल देंगे और अच्छे से हम इसको मिला लेंगे ऊपर नीचे मिला करके, और बिना पानी डाले, क्योंकि पानी डालिएगा तो ये गीला हो जाएगा। हमने हल्का मसाला जो पानी दे के पीसा था, तो इसी सहारे आप इसको बार बार मिक्सी में चला चला के और बारीक पीस लीजिए। उबला हुआ है, जल्दी पिस जाएगा। इसको पीस करके एक पिट्ठी तैयार कर लीजिए। और हमने यहाँ गेहूं का आटा लिया है, इसे भी एक जो है रोटी बनाने के तरह आप इसका डो तैयार कर लीजिए।
तो फ्रेंड्स देखिए हमारा जो है आटे का डो तैयार कर लिया है हमने। ये ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं रहेगा ना ज़्यादा हार्ड रहेगा, और ये नॉर्मल रहता है। रोटी से थोड़ा ये सॉफ्ट रहेगा। और हम उसी तरह देखिए इसका पिट्ठी भी तैयार कर लिए हैं। तो पीस करके, बारीक पीस करके पिट्ठी तैयार कर लिए हैं। तो अब हम पूड़ी बनाने के लिए सबसे पहले सरसों का तेल लेंगे और तेल को हमने गरम कर लिया है। देखिए कढ़ाई रख दिए हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक गोला लेंगे आटे का और हम इसको इस तरह से एक छोटा सा गोला लेंगे, रोटी से थोड़ा बड़ा, क्योंकि इसमें हमें जो है ये भरना है तो थोड़ा हल्का मोटा ही रहता है, रोटी से थोड़ा मोटा रहता है ये। अब इस तरह से अंगूठों की सहायता से हम इसे एक गोला तैयार करके और गड्ढा थोड़ा बना लेंगे और हम इसमें पिट्ठी भरेंगे इस तरह से, ये देखिए। और हम इसी तरह इसको दबाते हुए और हम गोला ऐसे तैयार कर लेंगे। थोड़े सा सूखा आटा में हम इसे हल्का सा सूखा आटा लेके इसे डिप करेंगे और इसको एक आकार दे देंगे। फिर अपने हथेलियों की सहायता से इसको हम थोड़ा चौड़ा कर लेंगे ताकि बेलने में हमारा पूरी फटे ना, नहीं तो ये निकलने लगता है, फिर वो सही नहीं होता है। तो सूखे आटे में इसको लपेटिए और इसको थोड़ा हल्के बेलन से धीरे धीरे बेलिए ताकि ये घूमते भी रहे और फटे ना। देखिए मेरा दोनों साइड जो है इस तरह से आप बेलिए, ज़्यादा मोटा और ज़्यादा पतला भी नहीं। अब तेल मेरा गर्म हो चुका है। तेल मेरा देखिए गर्म हो चुका है, तो हम इसमें धीरे से छोड़ देंगे और इसी तरह हम दोबारा जो है आटे का लोई लेंगे और तैयार करेंगे। गैस को मीडियम फ्लेम पे रखिए और धीरे से इसको पूड़ी को एक तरफ से हल्का लाल होने पे पूड़ी को पलट दीजिए। मीडियम फ्लेम पे ही इसे जो है पकाइए इसे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार जो है चने दाल की पूरी वीडियो देख के ज़रूर बनाइएगा।
यह बिहार का जो है प्रसिद्ध व्यंजन है। यह दीपावली में, गोवर्धन पूजा में, अन्नकूट पूजा में यह बनाया जाता है। या 56 भोग में जो है चने दाल की पूरी का भी भोग लगता है। तो इसे जो है खीर के और आलू बैगन या गोभी की सब्जी के साथ खाइए तो बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार आप ज़रूर बनाइए। यदि आप भोग के लिए बना रहे हैं तो उसमें लहसुन प्याज मत डालिए। देखिए एक तरफ से जो है पूरी जब लाल हो जाए तो इसको पलट दीजिए धीरे से। ध्यान रहे पूरी फटना नहीं चाहिए। अगर पूरी फटेगा तो इसका जो हमने भरा हुआ है इसमें चने का जो पिट्ठी, तो वो बाहर निकल जाएगा। इससे तेल भी गंदा होता है और पूरी में सारा तेल घुस जाता है। तो इसमें आप ऐसे सावधानी से बेलिए। देखिए हमारा पूरी बिल्कुल तैयार हो चुका है। हम इसे प्लेट में निकाल देंगे और इसी तरह हम दोबारा पूरी बनाएंगे। देखिए धीरे हल्का हल्का इसको दबाइएगा तो ये फूलेगा और एक तरफ हल्का कलर चेंज होने पे इसे दोबारा पलट दीजिए। इसी तरह आप पूरे पूरी को बना लीजिए। आपको जितना पूरी चाहिए आवश्यकता के अनुसार सामग्री बढ़ा लीजिए अपना। तो फ्रेंड्स इसी तरह चने दाल की पूरी बनती है। आप जो है घर में बनाइए, खाइए। तो फ्रेंड्स देखिए इसी तरह बनता है चने दाल की पूरी। आप एक बार ज़रूर बनाइए। तो आप हमारा जो है ये खीर है, खीर पूड़ी सब्जी इसके साथ हो जो लोग खाते हैं बहुत टेस्टी लगता है। तो जो है खीर की जो है वीडियो हमारे ऑलरेडी पड़ा हुआ है और आलू बैंगन टमाटर की सब्जी की भी बनी पड़ी हुई है वीडियो। तो हमारे इस तरह वीडियो देखिए, बनाइए और इस तरह जो है हमारे वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। हमारा यूट्यूब चैनल है सीमा तिवारी, उसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।